हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं Praveen Ladda, team CLC physics आपका इस दंगल सीरीज में स्वागत करता हूं। आज हम दंगल 2 6 जुलाई 2022 को सेक्शन ए को पहले हम डिस्कस करेंगे। तो पहले बात करते हैं हम सेक्शन ए का क्या क्राइटेरिया रहेगा। तो so this section contain 35 multiple choice questions. All questions are compulsory to attempt. You will be awarded 4 marks for correct answer and minus 1 marks for incorrect answer. तो भाई ये हमारी जो है, अ, दंगल Test Series for NEET 2022 की है और हम यहाँ पर दंगल नंबर 2, टोटल 10 दंगल होंगे जिसमें से आज हम दंगल 2 का डिस्कशन करने वाले हैं। ओके, तो देखिए हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए को। तो सेक्शन ए में अगर आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं तो 4 मार्क्स हैं और अगर वो नेगेटिव होता है तो माइनस वन मार्क्स हो जाता है। तो क्वेश्चन 1 सबसे पहले हम देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर 1, दो प्रक्षेपों ए तथा बी को एक अनुपात दो के अनुपात में चालों से फेंकने से समान अधिकतम ऊंचाइयां प्राप्त करते हैं। यदि ए को क्षैतिज से 45 डिग्री कोण पर प्रक्षेपित किया जाए तो बी का प्रक्षेपण कोण कितना होगा ज्ञात करें। So two projectiles A and B thrown with speed in ratio one is to root two acquired the same maximum height. If A is thrown at an angle 45 degree with the horizontal, the angle of projection of B will be. तो देखिए यहाँ पर दोनों प्रोजेक्टाइल जो आप थ्रो कर रहे हैं उनकी स्पीड जो है वो यू ए और यू बी, ए और बी दो पार्टिकल है, उनकी स्पीड का जो रेशियो है वो one is to root two given है। अब ये मैक्सिमम हाइट है, मैक्सिमम हाइट होता है U square sine square theta upon two G. तो आप दोनों मैक्सिमम हाइट का रेशियो लें एच वन और एच टू, ठीक है। ये बोल रहा है सेम मैक्सिमम हाइट, तो आप यहां देखें ये दोनों इक्वल होंगी, तो जो सेम मैक्सिमम हाइट होगी तो H one equal to H two हो जाएगा, H one equal to H two हो गया। तो ये U A square U square sine square theta one equals to U B square sine square theta two ये हो जाएगा, ठीक है। टू जी से टू जी कैंसिल हो गया। अब यहां पर बोला है ए फोर्टी फाइव डिग्री, तो यहां पर जो ये है U A upon U B whole square equals to sine square theta, ये पूछा आपसे, तो साइन स्क्वायर थीटा 2 और ये आपका sine square theta 145, sine 45 की जो वैल्यू है वन बाई रूट टू, तो ये वन बाई टू हो जाएगा। थीटा एंगल पूछा है, you A upon you B की वैल्यू पुट कर देते हैं, तो ये वन बाई रूट टू का स्क्वायर वन बाई टू, ये टू इस तरफ चला गया, साइन स्क्वायर थीटा 2, तो sine square theta two equals to one by four, so sine theta. तो भाई यहां पर ये जो हमारे पास रिलेशन आया साइन स्क्वायर थीटा 2 जो बी के लिए है ये वन बाई फोर आया, आ गया, तो sine theta equals to one by two हो जाएगा, मींस थीटा इक्वल्स टू कितना हो गया 30 डिग्री हो गया। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन 3। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक भारी एक समान जंजीर क्षितिज मेज के ऊपर विराम में रखी हुई, यदि जंजीर व मेज के मध्य घर्षण गुणांक 0.25 है तब जंजीर की लंबाई का अधिकतम भाग जो मेज के एक सिरे से नीचे लटकता है होगा। A heavy uniform chain lies on horizontal table in rest. It is, uh, it, if the coefficient of friction between the chain and the table surface is 0.25, then maximum fraction of length of the chain that can hang over one edge of the table. देखो क्या मतलब हुआ, ये आपने एक टेबल ली हुई है, ठीक है, अब इस पर आपने ये एक चेन, इस पर आपने ये हैंग की हुई है। अब अगर इसकी टोटल लेंथ एल है, मास एम है, तो आप इसका जो मैक्सिमम वो एक्स आप हैंग कर सकते हैं जिसके लिए ये रेस्ट पोजीशन पे रहे। तो भाई यहां पर ये जो इस पे है ये लगेगा, इस पे फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा, ये इस पे फ्रिक्शनल फोर्स यहां लगेगा लिमिटिंग, जिसके लिए ये रेस्ट पोजीशन पे रहेगा। और इस हैंगिंग पार्ट का मास मान लो ये एम वन जी है, तो ये जो फ्रिक्शनल फोर्स है लिमिटिंग, ये एम वन जी से अगर बैलेंस हो जाता है तो ये क्या रहेगा, रेस्ट पोजीशन पे रहेगा। तो लिमिटिंग निकाली जाए तो म्यू मास इसका एम टू, ऊपर वाले का मास एम टू जी, तो एम टू कितना हो गया, mass per unit length multiply by L minus X, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय जी है ही, M one mass per unit length multiply by length of this X, length X, ये G M by L cancel हो गया। इसको रीअरेंज करें तो mu L minus mu X equals to X आ रहा है, सो एक्स इक्वल्स टू क्या आ रहा है, mu L upon one plus mu. तो आपसे एक्स बाई एल परसेंटेज में पूछा, मींस हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है, तो ये आ गया mu upon one plus mu multiply by hundred. Mu की वैल्यू कितनी है पॉइंट टू फाइव, ये वन प्लस पॉइंट टू फाइव हो गया one point two five multiply by multiply by hundred. तो इसको सोल्व करते हैं तो राइट आंसर आता है आपका ये फाइव और ये ट्वेंटी, तो राइट आंसर होगा option one twenty percent. Next question, rain is falling vertically downward with a speed of 4 kilometer per hour. A girl moves on a straight road with a speed of 3 kilometer per hour. The apparent velocity of rain with respect to girl is. देखिए वर्षा ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर 4 किलोमीटर पर सेकंड की चाल से गिरी, तो velocity of rain with respect to ground जो है 4 किलोमीटर पर आवर गिवन है, ठीक है। अब ये एक लड़की है, तो velocity of girl with respect to ground ये जो है 3 किलोमीटर पर आवर से ऐसे हॉरिजॉन्टल में मूव कर रही है। तो आपको फाइंड आउट करना है apparent velocity of rain with respect to girl, means velocity of rain with respect to girl find out करनी है। तो इसकी इक्वेशन बनाई जाए तो velocity of rain with respect to girl equals to velocity of rain with respect to Velocity of rain with respect to girl, तो velocity of rain with respect to ground plus velocity, velocity, uh, minus आएगा, minus velocity of girl with respect to ground, ये हो जाए। तो ये velocity of rain with respect to ground 4, तो डाउनवर्ड डायरेक्शन वाई ले लें तो जे कैप हो गया, minus velocity of girl with respect to ground, ठीक है, ये आपका थ्री आई कैप हो गया। मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो ये 5 आ जाएगा, तो राइट आंसर होगा 5 kilometre per hour. Next question, two spheres A and B of mass M and 2m having radii 2a and A respectively are placed in touch. The distance of center of mass from the center of first sphere. देखिए आपको यहां दिया हुआ दो गोले A तथा B जिनके द्रव्यमान A, ये A गोला है, ये B गोला है, इसका द्रव्यमान M है, इसका 2m है, इसकी त्रिज्या जो है वो 2 है, इसकी त्रिज्या है A है। दोनों आपस में स्पर्श करा कर रखे गए। पहले वाले गोले के केंद्र से द्रव्यमान केंद्र कितनी दूरी पर होगा, तो यहां से निकालना है। तो द्रव्यमान केंद्र होगा इस एक्स एक्सिस के लो, ये आप एक्स एक्सिस ले रहे हैं, तो axiom equals to M multiply by zero plus two M multiply by two A plus A, three A upon total mass हो गया थ्री एम। ये पार्ट जीरो, ये एम से एम, ये थ्री कैंसिल तो आ गया टू ए, तो राइट आंसर होगा two A. Next question, a circular disc X of radius R having thickness of material T, another Y disc of radius 4R made from same material thickness T by 4, then ratio of moment of inertia IY upon IX. तो देखिए आपको यहां पर एक वृत्ताकार चकती दे रखी, ये है आपकी X जिसकी त्रिज्या R है, मोटाई T है। अब दूसरी समान पदार्थ की एक चकती दे रखी है, इसकी त्रिज्या ये Y चकती होगी, इसकी त्रिज्या होगी फोर आर और इसकी मोटाई होगी टी बाई फोर। दोनों समान पदार्थ की बनी हुई, यानी कि दोनों का घनत्व समान है। अब इनके जड़त्व आघूर्णों का अनुपात निकालें, तो हम इसका पहले तो द्रव्यमान निकालें इस चकती का, तो इसका द्रव्यमान जो है एम वन और इसका द्रव्यमान एम टू मान लें। तो द्रव्यमान क्या हो गया, घनत्व इंटू आयतन, तो घनत्व इसका रो आयतन कितना हो गया, इसका क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर और थिकनेस टी हो गया। इसका द्रव्यमान घनत्व वही रहेगा pi four R square thickness T by four. तो ये आपके जो एम टू आएगा रो पाई फोर से फोर, तो फोर आर स्क्वायर टी ये आ गया, फोर आर स्क्वायर टी आ गया। अब I Y upon I X, I Y upon I X, तो ये होता है M R square by two होता है, टू तो कैंसिल हो जाएगा तो एम आर स्क्वायर, तो पहले आई वाई यानी कि एम टू, तो rho pi फोर आर स्क्वायर टी, ये तो हो गया एम, इसकी रेडियस होगी आपकी एम आर स्क्वायर यानी कि फोर आर का होल स्क्वायर अपॉन टू, यहाँ पर भी टू आएगा, इसका भी टू आएगा, आई एक्स का भी, इसका मास हो गया रो पाई आर स्क्वायर, ठीक है, थिकनेस टी और radius R square upon two, ये टू से two cancel, rho pi R square T cancel, चलिए रो पाई आर स्क्वायर, तो यहाँ पे आपका ये बज रहा है सोलह चार चौसठ, ये सिक्सटी फोर आ रहा है, ठीक है, तो राइट आंसर हो जाएगा option four sixty four. Next question, rod of length L mass M is free to rotate about point A in vertical plane. The rod is released from the horizontal, the angular acceleration of rod is. देखिए आपको एक L लंबाई और M द्रव्यमान की छड़ बिंदु A पर ऊर्ध्वाधर तल में घूर्णन कर सकती है, ये ऐसे इस अक्ष के सापेक्ष ऐसे घूर्णन कर सकती है, ये ऐसे घूर्णन कर सकती है। जब इसे क्षितिज से ऐसे छोड़ते हैं तो जैसे यहाँ से छोड़ते हैं तो इसी क्षण पर इसका कोणीय त्वरण क्या होगा, तो जैसे ही छोड़ेंगे इस पे यहाँ पर नीचे की तरफ लगेगा एम जी। तो हमें पता है टो इक्वल्स टू क्या होता है, आई अल्फा। टो निकालें तो इस बिंदु के सापेक्ष टो क्या हो गया एम जी और perpendicular distance L by two, L by two, I कितना होता है इसका M L square by three alpha, M cancel L cancel, तो अल्फा इक्वल्स टू आ गया three G upon two L, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, ठीक है। तो इस तरह से ये हम इसको सोल्व करते हैं, ठीक। नेक्स्ट, नेक्स्ट है particle of mass m is moving in a circle path of constant radius r such that its centripetal acceleration is varying as with time s equals to k square r t square, then power delivered to the particle. देखिए आपको ये दिया हुआ एक, ये एक m द्रव्यमान का कण है, ये r त्रिज्या, ये एक m द्रव्यमान का कण r त्रिज्या के वृत्तीय पथ में इस प्रकार गति करता है कि उसका अभिकेंद्रीय त्वरण s equals to k square r t square ये दिया हुआ, समय परिवर्तित है, तो इस कण की प्रदत्त शक्ति होगी, पावर कितनी होगी, तो s equals to क्या होगा, देखो v square upon are होता है, तो k square r t square हो गया, तो v equals to k square r square t square, तो ये के आर टी हो गया, हो गया v equals to k r t। अब देखिए यहाँ पर सेंट्रीपिटल जो फोर्स होता है, एक तो होगा इस पे सेंट्रीपिटल फोर्स, एक होगा टेंजेंशियल। कैसे पता लगा टेंजेंशियल? आप इसको डिफरेंशिएट करेंगे dv by D T, तो ये आपका at हो गया, यानी कि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आएगा that is के आर। ये जीरो नहीं है, मींस यहाँ पर टेंजेंशियल एक्सेलरेशन लगेगा, सेंट्रीपिटल जो है वो भी लगेगा, लेकिन सेंट्रीपिटल फोर्स के कारण जो पावर डिलीवर होगी वो जीरो होगी, क्योंकि सेंट्रीपिटल फोर्स और वेलोसिटी दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होती है। तो पावर होती है आपकी एफ डॉट वी, F V cos theta. यहाँ सेंट्रीपिटल के लिए थीटा की वैल्यू 90 डिग्री हो जाएगी, सेंट्रीपिटल इधर, वेलोसिटी इधर, 90 cos 90 की वैल्यू 0। तो power delivered by centripetal force 0 होगी, लेकिन power delivered by this tangential force जो होगी वो यहाँ पर एग्जिस्ट करेगी। तो ये F T multiply by V, F T कितना है, मास 80 के आर और वी की वैल्यू क्या है, के आर टी। तो ये आ गया M K square R square T, M K square R square T. तो राइट आंसर हो जाएगा option 1। Next question, next, in an elastic collision a neutron collides with carbon atom at rest. How much energy is percentage, how much energy in percentage of neutron, of neutron is transferred to carbon? एक प्रत्यास्थ टक्कर में एक न्यूट्रॉन विरामावस्था में स्थित कार्बन परमाणु से टकराता है, तो न्यूट्रॉन की कितनी प्रतिशत ऊर्जा कार्बन को स्थानांतरित कर दी जाएगी? तो देखिए यहां पर ये न्यूट्रॉन है, ये न्यूट्रॉन, इसका मास ले लेते हैं हम m, इसकी वेलोसिटी है u1, ये कार्बन हो गया, इसका मास हो गया 12 टाइम्स, ये रेस्ट पोजीशन पे u2 0। अब ये इसकी वेलोसिटी जो m की हो जाएगी आफ्टर कोलिजन v1 हो जाएगी, और ये 12m की जो हो जाएगी आफ्टर कोलिजन v2 हो जाएगी। How much energy is percentage of neutron is transfer to carbon? तो आपको यहाँ पर परसेंटेज में पूछ रहा है, तो ये इसकी काइनेटिक एनर्जी निकालें, ठीक है, अपॉन इसकी काइनेटिक एनर्जी परसेंटेज में कन्वर्ट करें। तो देखिए यहाँ पर हम V2 निकालो पहले, तो V2 equals to क्या है, M2 minus M1 upon M1 plus M2 multiply by U2, U2 zero है तो ये पार्ट जीरो हो गया, plus two M one U one, तो ये two M one, two M one क्या है, M U one upon M one plus M two, तो M one plus M two कितना हो गया, थर्टीन एम हो गया। तो ये we to निकल के आ गया, आ गया we to. अब आपको परसेंटेज में निकालना है तो काइनेटिक एनर्जी आफ्टर कोलिजन कितनी हो जाएगी, one by two twelve M, ये we to का स्क्वायर कर देंगे तो two M U one square upon thirteen M, M तो कैंसिल हो गया, इसका स्क्वायर अपॉन ये टू एम यू वन का होल स्क्वायर हो जाएगा, upon initial one by two M U one square, percentage में हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। तो जब आप इसको सोल्व करते हैं तो आपको अप्रोक्स 28% आंसर मिल जाता है। Next, a solid cylinder rolls without slipping down an inclined plane of height h. Velocity of cylinder when it reaches the bottom. देखो यहां पर आपको एक ठोस बेलन बिना फिसले किसी हाइट से नीचे लुढ़क के आ रहा है, तो जब ये यहाँ से यहाँ आता है तो इसकी वेलोसिटी जो होती है वो होती है v equals to बिना सिपले, बिना फिसले यानी कि प्योर रोलिंग, तो ये two G H one plus K square upon R square, ठोस बेलन का K square upon R square होता है वन बाई टू, तो ये आपका हो गया थ्री बाई टू, टू पर चला गया तो four G H by three, right answer हो जाएगा ऑप्शन टू। तो एक दिया गया आवेश एक विद्युत द्विध्रुव की अक्षीय स्थिति पर किसी निश्चित दूरी पर बल अनुभव करता है, तो ये आपका द्विध्रुव हो गया माइनस क्यू प्लस क्यू। इसकी यहाँ पर जो विद्युत क्षेत्र होगा ई, तो ई अक्ष पर कितना होता है two K P upon R cube, तो ये ई इज प्रोपोर्शनल क्या हो गया वन अपॉन आर क्यूब हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर बोल रहा है अगर डिस्टेंस दुगनी कर देंगे तो ये दुगनी करते ही कितना हो जाएगा, ये एट टाइम्स कम हो जाएगा, तो फोर्स जो है आपका एफ बाई एट हो जाएगा, दो की पावर तीन, two two power three eight, तो ये एफ बाई एट आ जाएगा। Next, a fixed uniformly charged ring of radius 3 meter has positive linear charge density 50 by 3 microcoulomb per meter. A point charge 5 microcoulomb is moving towards the ring along its axis such that kinetic energy at A is 5 joule. Its kinetic energy at the center of ring will be nearly. देखो यहाँ पर आपको एक चार्ज दिया हुआ है, ठीक है, ये जो चार्ज है 5 माइक्रोकूलम का, ये यहाँ से आपने 5 माइक्रोकूलम को 5 जूल एनर्जी के साथ प्रोजेक्ट किया। जब ये यहाँ पर आता है तो इसकी गति ऊर्जा क्या होगी ज्ञात करें। तो आप लगाएं कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी, तो यहाँ की काइनेटिक प्लस पोटेंशियल, तो काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर है 5 जूल प्लस पोटेंशियल एनर्जी क्या है के, इस पे चार्ज Q1 है, यहाँ चार्ज Q2 है, तो K Q1 Q2 upon ये R, तो 3 ये 4, तो ये हो गया आपका 5। अब यहाँ पर जब काइनेटिक एनर्जी ऊपर बात करें तो यहाँ kinetic energy plus potential energy K Q1 Q2, और जब ये यहाँ आएगा तो ये इसकी रेडियस होगी 3। आप यहाँ पर K Q1 Q2 3 की वैल्यू पुट करेंगे तो देखो काइनेटिक एनर्जी ये क्या आएगा, वैल्यूज पुट करें काइनेटिक एनर्जी, तो 5 K 5 plus K Q1 Q2, ये आपने बाहर कॉमन ले लिया, one by three minus one, one by five minus one by three ये आ जाएगा। वैल्यू पुट कर देते हैं, 5 प्लस के की value nine ten to power nine Q one, Q one ले लें आप 5 microcoulomb ten to power minus six, ये आपको charge per unit length fifty by three ten to power minus six और टू पाई आर, आर की वैल्यू कितनी 3, और ये आपका one by five minus one by three, तो ये माइनस टू बाई फिफ्टीन ये आ जाएगा, ठीक है। सोल्व करेंगे इसको तो सोल्व करने पे आपको फाइनल आंसर मिलता है 3.1 जूल। सोल्व करने पे ये आंसर आ जाता है।
Which of the following has the maximum resistance? तो किसका प्रतिरोध सर्वाधिक होता है? हमें पता है इनमें सबसे ज्यादा वोल्ट मीटर का होता है। In this circuit shown in figure C1 equals to 2C2, capacitor C1 is charged to a potential of V. The current in this circuit just after the switch S is closed. देखिए जैसे स्विच S को क्लोज करते हैं तो इसमें करंट कितना होगा, तो आपने इसको V potential से चार्ज कर दिया, C1 equals to two C two है, ठीक है। तो जैसे ही हम इसको चार्ज करके जैसे ही क्लोज करते हैं उस समय करंट मैक्सिमम होगा। ये आपका आरसी डिस्चार्जिंग सर्किट है, उस समय करंट मैक्सिमम होगा। तो जो आई होगा वो V potential upon R equivalent कितना हो गया, टू आर हो जाएगा। तो ये I equals to V upon two R हो जाएगा। Next, in this shown arrangement of experiment of the meter bridge, if AC, AC corresponding to null deflection of galvanometer is X, what would be its value if the radius of the wire AB is double? देखिए यहाँ पर मीटर सेतु प्रयोग के प्रदर्शित परिपथ में शून्य विक्षेप के संगत दूरी ये AC का मान X है। यदि तार AB की त्रिज्या को दुगना कर दें, ये तार AB है इसकी दुगनी कर दी जाए तो शून्य विस्थापन दूरी का मान क्या होगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपका जो रेजिस्टेंस जिस रेट से इसका इंक्रीज होगा उसका भी इंक्रीज हो जाएगा, तो ये तो बैलेंस ही रहेगा। तो राइट आंसर रहेगा आपका एक्स ही रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। Next, a charge particle is projected in magnetic field B आपको गिवन है, the acceleration of the particle A given, then find value of x. तो हमें पता है जब भी दो चार्ज पार्टिकल, चार्ज पार्टिकल किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड या किसी मैग्नेटिक फील्ड में परपेंडिकुलर मूव करता है तो उसका डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, जीरो होगा। तो यहाँ ए डॉट बी जो है दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट जीरो होगा। तो आपको यहाँ पर प्रक्षेपित किया, ए का मान दे दिया, बी का मान दे दिया, तो एक्स का मान, तो आप इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट करें तो ये आपका थ्री एक्स आ जाएगा और ये एट आ जाएगा। इसको आपने जीरो के इक्वल कर देना है का, तो एक्स इक्वल टू क्या हो गया, माइनस एट बाई थ्री आ जाएगा। तो पंद्रह का जो होगा ऑप्शन थ्री आंसर हो जाएगा। Next, a magnetic needle suspended in vertical plane at 30 degree from magnetic meridian makes an angle 45 with the horizontal. The true angle of the dip is. देखिए आपको चुंबकीय सुई जो है ऊर्ध्वाधर तल में चुंबकीय यामोत्तर से 30 डिग्री कोण पर क्षैतिज से 45 डिग्री कोण पर निलंबित पाई जाती है। तो आपका जो ये है आपके टेन थीटा डैश, तो चुंबकीय या, या आ, चुंबकीय से ऊर्ध्वाधर तल में चुंबकीय यामोत्तर से 30 डिग्री कोण पर, यानी कि या नया तल हो गया, ये थीटा डैश का मान हो गया 30 डिग्री हो गया, क्षैतिज से 45 डिग्री कोण पर निलंबित पाई जाती है। तो ये फॉर्मूला होता है tan theta dash equals to tan theta upon cos alpha. तो देखो tan theta dash equals to tan theta cos alpha होता है, तो tan theta Tan theta dash cos alpha हो गया। अब टेन थीटा डैश कितना हो गया, कोण पर क्षैतिज से 45 डिग्री कोण पर निलंबित पाई जाती, तो ये तो अल्फा की वैल्यू 30 होगी और ये 45 डिग्री हो गया, तो टेन 45 और टेन कॉस 30, तो ये आपके tan theta equals to tan 45 की वैल्यू 1 और कॉस 30 की वैल्यू रूट तीन बटे दो, तो theta equals to tan inverse root तीन बटे दो आ रहा। राइट आंसर हो जाएगा option 3। Next question, next question, figure shown two bulbs B1 and B2 resistance R and inductor L when the switch S is turned off. आप जैसे इसको यहाँ पर ये इनिशियली बैटरी से कनेक्टेड है, इसको ओपन कर देते हैं तो क्या होता है, तो ये इंडक्टर पूरी तरह से चार्ज हो चुका होता है, तो ये करंट इसमें फ्लो कर रहा होता है, तो थोड़े टाइम तो ये करंट फ्लो करता है जब तक इसके पास एनर्जी, बाद में दोनों क्या होगा बंद हो जाएंगे। तो both B one B two dies promptly नहीं, both B one B two dies out with same delay, some delay, कुछ डिले के बाद बंद हो जाएंगे। तो यहाँ पर जैसे ओपन करेंगे ये दोनों क्या होंगे, इसमें करंट फ्लो होता रहेगा, थोड़ी देर बाद दोनों बल्ब बंद हो जाएंगे। Next, which of the following statement is false for the properties of electromagnetic wave. निम्न में से विद्युत चुंबकीय तरंगों के संबंध में कौन सा गुण असत्य है? देखो, इन तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं, there is no requirement for medium, बिल्कुल सही है। विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र दोनों में, दोनों के सदिश एक ही समय तथा एक ही स्थान पर अधिकतम न्यूनतम होते हैं, बिल्कुल होते हैं, सही बात है। विद्युत चुंबकीय तरंगों में विद्युत ऊर्जा चुंबकीय क्षेत्र के मध्य समान वितरित होती है, बिल्कुल सही बात है। विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र के सदिश एक दूसरे के समांतर होते हैं तथा ये तरंग संचरण के लंबवत होते हैं। देखो, ये both electric and magnetic field vectors are parallel to each other, नहीं, ये एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं and perpendicular to direction of propagation, जबकि इनका डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन सेम होता है। तो ये इसका जो है फॉल्स स्टेटमेंट हो जाता है, ऑप्शन 4। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है the Boolean equation for the circuit given in figure is. तो आपको यहाँ पर एक बुलियन समीकरण बतानी है, इसके लिए परिपथ में जो आपको, अ, दिखाया हुआ है उसका। तो सबसे पहले देखो ये ए, ये यहाँ पर हो जाएगा ए बार हो जाएगा, ठीक है। तो ये बी प्लस सी है, तो ये बी और सी का यहाँ हो जाएगा बी प्लस सी। आपका जब इसके अंदर आउटपुट आएगा तो ये A bar dot B plus C ये हो जाएगा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन 4। नेक्स्ट क्वेश्चन, Consider circuit given the figure, then what will be the potential at the point P. तो देखो आप ये जीरो पोटेंशियल पे हो गया, यहाँ जीरो पोटेंशियल हो गया, ठीक है। अब ये नेगेटिव से ये पॉजिटिव पर है, तो ये नेगेटिव से आ गया, तो ये आपका रिवर्स बाइसिंग हो गया, तो यहाँ पर तो रेजिस्टेंस जो हो जाएगा इनफाइनाइट हो जाएगा। अब ये जीरो पोटेंशियल पे है तो यहाँ पर क्या होगा, फाइव पोटेंशियल हो जाएगा, फाइव वोल्ट हो जाएगा, तो ये राइट आंसर होगा five volt. Next, in an NPN transistor, 10 to power 10 electrons enter the emitter in, uh, 10 to power minus 10 second, uh, 10 to power minus 6 second. 2% of the electrons are lost in the base. Calculate current amplification factor. NPN transistor में 10 की घात 10 इलेक्ट्रॉन उत्सर्जक में 10 की घात माइनस छह सेकंड में पहुंचते हैं। आधार में 2% इलेक्ट्रॉन संयोजित हो जाते हैं। धारा प्रवर्धन गुणांक ज्ञात करो। तो पहले तो हम निकालते हैं आई ई कितना है, इमीटर करंट कितना है, तो आई ई निकाल लेते हैं। आई कितना होगा, N E by T, N E by T, N है आपका टेन टू पावर टेन, ई की value one point six ten to power minus nineteen, T की वैल्यू आपके ten to power minus six, ये इससे कैंसिल हुआ, आ, ये आपके टेन टू पावर थर्टीन आ गया, ये इससे तो ten to power minus three हो जाएगा, तो ये आ गया I E one point six milli ampere. ये तो आपके आई ई की वैल्यू आ गई। अब ये आई बी जो है वो टू परसेंट ऑफ this होगी, तो I B is two by hundred of one point six, तो ये आपके हो गया थ्री पॉइंट टू अपॉन हंड्रेड, यानी कि zero point zero zero three two ये हो जाएगा, point zero zero three two ये राइट आंसर ये आ जाएगा, ठीक है। पॉइंट जीरो एक जीरो आएगी, point zero three two milli ampere, ये मिली एम्पियर, ये आपके आईबी की वैल्यू आ गई। चलिए अब आपको आईबी की वैल्यू निकल गई है, ठीक है। तो आईसी की वैल्यू होती है आई ई माइनस आई बी, ये 1.6 मिली एम्पियर माइनस 0.032, तो ये आपका आ जाएगा, इसको सोल्व करते हैं तो 1.568 मिली एम्पियर ये आ जाएगा। अब ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो जो होता है, transformer ratio, current transformer ratio, ये तो हो गया आपका IC upon I E, IC upon I, तो ये 1.568 अपॉन 1.6, 1.6 मिली एम्पियर, तो ये तो हो गया 0.98 आ गया, 0.98 आ गया। अब आपको तो क्या निकालना है, अपने को निकालना है प्रवर्धन गुणांक, एम्पलीफिकेशन फैक्टर। चलिए एम्पलीफिकेशन फैक्टर निकालते हैं, तो ये होता है आईसी अपॉन आईबी।
I C upon I B. I C कितना है 1.568 और आई बी कितना है, आई बी 0.032। तो इसको सोल्व करते हैं तो ये राइट आंसर आता है 49। तो राइट आंसर हो जाएगा option 2। Next, a 2 meter long rod of radius 1 centimeter which is fixed from one end is given a twist of 0.8 radian. The, uh, shear strain developed will be. देखो आपको यहाँ पर, अ, 2 मीटर लंबाई 1 सेंटीमीटर त्रिज्या की लंबी छड़ एक सिरे से बंधित है तथा दूसरे सिरे को 0.8 रेडियन कोण से मरोड़ा गया है, तब अपरूपण विकृति होगी। तो ये आपके L phi equals to R theta, अपरूपण विकृति phi equals to R theta by L हो गया, phi equals to R theta by L. R की वैल्यू कितनी है, जीरो पॉइंट, आर की वैल्यू है त्रिज्या 1 सेंटीमीटर, सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट किया तो ten to power minus two हो गया। थीटा कितना है 0.8, एल की वैल्यू 2, तो ये आपका आ गया 0.004। Next, the phenomena of beats can take place. विस्पंद की घटना होती है, हमें पता है अनुप्रस्थ तथा अनुदैर्ध्य दोनों में होती है, तो for both longitudinal and transverse wave दोनों में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है a siren emitting a sound of frequency 800 hertz moves away from an observer towards a cliff at a speed of 15 meter per second. Then the frequency of sound that the observers hear in the each reflection from the cliff is. Velocity of sound given है आपको। तो देखो एक ध्वनि स्रोत, ये आपका ध्वनि स्रोत है, ये स्रोत है, ये एक क्लिफ है, कोई बिल्डिंग है, कोई पहाड़ी है, और ये ऑब्जर्वर है। एक ध्वनि स्रोत, इसकी फ्रीक्वेंसी दे दी 800 हर्ट्ज, उत्सर्जित करते हुए प्रेक्षक से दूर, ये प्रेक्षक से दूर जाएगा, पहाड़ी की ओर 15 मीटर पर सेकंड से जा रहा है, तब प्रेक्षक द्वारा पहाड़ी से परावर्तित ध्वनि तरंग की आवृत्ति, तो ये तो रेस्ट पोजीशन पे है, तो इसको क्या अपीयर हो रहा है वो निकाला जाए, तो एन डैश इक्वल्स टू, ये तो रेस्ट पोजीशन पे, तो we upon we इसके पास जा रहा तो माइनस वी एस, और ये हो गया एन, एन डैश, तो वी की वैल्यू कितनी है आपकी ध्वनि तरंग का वेग 330 upon V minus V S, तो 330 माइनस वी एस, ये 15 मल्टीप्लाई बाय एन कितना हो गया 800 हो गया। N dash equals to 330 upon 315 multiply by 800। आप इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो राइट आंसर आता है आपके पास 838 हर्ट्ज।
Next question, next question, एक पनडुब्बी पर लगा सोनार 40 किलो हर्ट्ज आवृत्ति पर काम करता है। एक दुश्मन पनडुब्बी सोनार की ओर 360 किलोमीटर पर आवर की चाल से गति करती है। तब पनडुब्बी द्वारा परावर्तित ध्वनि की आवृत्ति क्या होगी, आवृत्ति क्या होगी? पानी में ध्वनि की चाल 1450 मीटर पर सेकंड दिया हुआ है। तो देखो यहाँ पर ये जो आवृत्ति होगी ये आपके एन डैश एन, तो ये आपके हो गया V plus V submarine upon V minus V submarine, ये जो परावर्तित होगी वो निकल के आ जाएगी N V plus V submarine means आपको 1450 प्लस इसको 360 को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करेंगे तो पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई किया तो ये 100 आ गया और ये 1450 माइनस हंड्रेड आ गया। आप इसको सिंप्लीफाई करें तो सिंप्लीफाई करेंगे तो राइट आंसर आ जाएगा आपका अप्रोक्स 46 किलो हर्ट्ज। हुक के नियम का पालन करने वाली रस्सी में खिंचाव x है, इसमें तरंग की चाल v है। यदि रस्सी में खिंचाव 1.5x कर दिया जाए तब तरंग की चाल होगी। The extension in string obeying Hooke's law is x. The speed of wave in the stretch string is v. If the extension in the string is increased to 1.5x, the speed of wave will be. देखिए v equals to जो रिलेशन होता है वो होता है under root T upon mu होता है, यानी कि v is proportional under root tension हो गया, और t equals to क्या होता है आपका, यानी कि फोर्स होता है, फोर्स यानी कि क्या होता है के एक्स हो गया। तो अल्टीमेट जो v is proportional क्या हो गया आपका x हो गया। तो इनिशियली v था x पे, अब v dash हो जाएगा इस प्रोपोर्शनल 1.5x, दोनों को डिवाइड करेंगे तो v dash equals to आएगा, आ, इसको 1.5 का लेते हैं तो 1.22 v ये आ जाएगा, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन 1। नेक्स्ट, हाइड्रोजन परमाणु के लिए यदि सेकंड कक्षा में इलेक्ट्रॉन की स्थिति ऊर्जा शून्य प्राप्त होती है तो इलेक्ट्रॉन की फर्स्ट कक्षा में कुल ऊर्जा क्या होगी ज्ञात करें। For hydrogen atom if potential energy of electron in second orbit is obtained zero, then what will be the total energy of electron in first orbit. तो देखिए हाइड्रोजन परमाणु के लिए यदि सेकंड कक्षा में स्थिर ऊर्जा शून्य प्राप्त हो तो पहले हम हाइड्रोजन की सेकंड कक्षा में ऊर्जा कितनी होगी, तो हमें पता है टोटल एनर्जी जो होती है ये minus thirteen point six Z square upon N square electron volt होती है। ठीक है, अब जो पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो two times of total energy होती है, तो पोटेंशियल एनर्जी जो होगी वो टू टाइम्स यानी कि इसका डबल कर देंगे तो twenty seven पॉइंट टू माइनस में ही आ गया, और जेड की वैल्यू वन होगी, एन की वैल्यू यहाँ पर सेकंड में ये टू का स्क्वायर ये फोर हो गया इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये पोटेंशियल एनर्जी जो आ रही है minus six point eight electron volt ये आ रही है, सिक्स पॉइंट एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये आ जाएगी। अब आपको ये बोल रहा है हाइड्रोजन परमाणु के लिए यदि सेकंड कक्षा में इलेक्ट्रॉन की स्थिति ऊर्जा शून्य प्राप्त होती है, तो ये है, इसको शून्य करने के लिए आपको इसको क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा। तो यहां पर जो ये सेकंड में है तो ये पी ई टू डैश आपका जीरो होगा, और जीरो हो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर कुछ ऐड करना पड़ेगा, तो इसके अंदर कुछ आपको ऐड करना पड़ेगा। तो ये पी टू डैश आपका जीरो हो जाएगा। जीरो करना है तो ऐड करने के लिए कितना करना पड़ेगा, ऐड आपको ऐड करना पड़ेगा, इसके अंदर सिक्स पॉइंट एट ऐड करना पड़ेगा। ये बात समझ में आ गई। अब हमको क्या निकालना है, ये तो निकल गया सिक्स पॉइंट एट सेकेंड में। अब इसको जीरो करने के लिए आपको इतना ही ऐड करना पड़ेगा, तो कितना ऐड करेंगे आप इसमें सिक्स पॉइंट एट ऐड कर देंगे, सिक्स पॉइंट एट इलेक्ट्रॉन volt add कर देंगे। यहां तक तो बात समझ में आ गई। अब बात करते हैं हम इलेक्ट्रॉन की फर्स्ट कक्षा में कुल ऊर्जा होगी, तो फर्स्ट, फर्स्ट कक्षा में जो ऊर्जा होगी वो काइनेटिक एनर्जी वो कितनी होगी वो निकालते हैं, ठीक है। तो पहले तो पोटेंशियल एनर्जी निकाल दो पी डैश, तो ये पी डैश जो होगा पोटेंशियल एनर्जी फर्स्ट में, और इसमें भी आपको रेफरेंस है वो सिक्स पॉइंट एट ऐड करना पड़ेगा इसमें भी। चलिए तो इसमें भी सिक्स पॉइंट एट ऐड करेंगे, तो ये P E dash equals to P one plus six point eight. अब फर्स्ट में कितना होगा, तो देखिए फर्स्ट में कितना होगा, यहाँ पे एन की वैल्यू टू टाइम्स ऑफ, यानी कि एन की वैल्यू वन पुट करेंगे तो ट्वेंटी सेवन पॉइंट टू आ जाएगा, तो minus twenty seven point two plus six point eight, तो ये आ रहा है minus twenty point four electron volt. अब काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, तो काइनेटिक एनर्जी तो टोटल एनर्जी के इक्वल होती, तो काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी यहाँ पर टोटल एनर्जी के इक्वल होगी फर्स्ट में। तो टोटल एनर्जी कितनी है वो आपके काइनेटिक एनर्जी थर्टीन पॉइंट सिक्स पॉजिटिव में होगी, थर्टीन पॉइंट सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये हो जाएगी। अब दोनों की टोटल कर लो ऐड, तो minus twenty point four plus thirteen point six, तो ये आपका आ रहा है minus six point eight electron volt. तो राइट आंसर हो जाएगा option three. A particle drop from a height h, its de Broglie wavelength depend on time will be. एक कण को h ऊंचाई से गिराया जाता है, इसकी डी ब्रोगली तरंग दैर्ध्य की समय पर निर्भरता होगी। तो देखो लैम्डा इक्वल्स टू होता है H upon M V, H upon M V equals to क्या होता है, U plus A T, U तो जीरो है, ए टी ये आ गया। तो यहां पर टाइम के साथ क्या रिलेशन आ रहा है आपका, lambda is proportional one upon T आ रहा है, lambda is proportional one upon T. तो राइट आंसर हो रहा है आपका, अ, option three. Next question, After 280 days, the activity of radioactive sample is 6000 DPS. The activity reduced to 3000 DPS after another 140 days. The initial activity of the sample in DPS is. देखिए, एक रेडियो सक्रिय नमूने की सक्रियता 280 दिन बाद 6000 डीपीएस हो जाती है, अगले 140 दिन में यह घटकर 3000 डीपीएस हो जाती है। तो नमूने की प्रारंभिक सक्रियता क्या थी? तो देखो ये रिलेशन होता है A upon A naught equals to one upon two to power N, ये रिलेशन होता है। अब आपको प्रारंभिक सक्रियता यानी कि आपकी ए नॉट पूछी है, तो ए नॉट इक्वल्स टू क्या हो गया, A two to power N हो गया। तो यहां पर देखें ये जो है सक्रियता 280 दिन बाद 600 डीपीएस हो जाती है और अगले 140 दिन में घटकर 3000 हो जाती है, यानी कि ये जो है आ, इसकी हाफ लाइफ हो जाती है आपकी 140 दिन बाद। तो आप देखेंगे यहां पर ये ए नॉट कितना हो जाएगा, तो ए आपका कितना है आपका, ये है आपका 6000, ठीक है। आपसे पूछी ए नॉट की वैल्यू, ए की वैल्यू कितनी 6000। अब यहां पर ये 280 दिन में कितनी बार, दो बार हाफ लाइफ होगी, तो टू एन की वैल्यू दो होगी, तो ये आपका चार इंटू छह हजार यानी कि चौबीस हजार। तो initial activity of sample in DPS होगा 24,000। Next, in YDSC 12 fringes are observed to be formed in a certain segment of the screen when light of lambda 600 nanometer is used. If the wavelength of light is changed to 400 nanometer, number of fringes observed in this same segment of screen is given by. तो देखिए यहाँ पर YDSC पर्दे में किसी भाग में 12 फ्रिंजें प्राप्त होती है जब लैम्डा की वैल्यू 600 नैनोमीटर है। यदि उपयोग किए गए प्रकाश की तरंग दैर्ध्य 400 नैनोमीटर कर दें तो उसी दूरी में कितने फ्रिंजों की संख्या ज्ञात होगी, ज्ञात करना है। तो ये होगा आपका N one lambda one equals to N two lambda two, ये रिलेशन यूज होगा। तो 12 इंटू छह हजार, छह सौ, एन टू आपको ज्ञात करना है इंटू चार सौ, तो ये इससे कैंसिल, ये तीन बार, तो ये आ गया 18, तो राइट आंसर होगा 18।
Next question, the interplanar distance in a crystal is 2.8 10 to power minus 8 meter. The value of maximum wavelength which can be diffracted. एक क्रिस्टल में अंतरतलीय दूरी आपको दी है, अधिकतम तरंगदैर्ध्य क्या है जिसके लिए विवर्तन संभव हो। तो हमें पता है ये होता है विवर्तन के लिए two D sine theta equals to N lambda. अब value of maximum wavelength, maximum value wavelength जब ये साइन थीटा की वैल्यू क्या होगी आपकी 1 होगी, यानी कि two D equals to N की वैल्यू 1, ये लैम्डा मैक्सिमम हो गया। तो lambda maximum equals to two, D की वैल्यू कितनी है 2.8 tens to power minus eight, तो ये आ गया 5.6 tens to power minus eight metre. Next question, प्रकाश के माध्यम ए से माध्यम बी में जाने पर क्रांतिक कोण 60 डिग्री है, तो क्रांतिक कोण 60 डिग्री है यहाँ पर क्रिटिकल एंगल, तो माध्यम ए में प्रकाश की चाल वी है तो माध्यम बी में प्रकाश की चाल क्या होगी। तो देखिए ये है माध्यम ए और ये है माध्यम बी, यहां से ये जा रहा है, ये 60 डिग्री कोण है, ये ऐसे जा रहा है, माध्यम ए से माध्यम बी में स्नेल नियम का लगाते हैं तो ये हो गया म्यू ए साइन 60 equals to mu B sine 90 की वैल्यू 1, तो साइन 60 रूट तीन बटे दो equals to mu B upon mu A. तो ये mu B upon V A यानी कि V A upon V B हो गया, वी आपको वी है और वी बी की वैल्यू हमें निकालनी है, तो ये V B equals to rearrange करें तो two V by, uh, root three, ये आंसर आ जाएगा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन 3। दो सदिश P तथा Q का परिणामी R है। The resultant of two vector P and Q is R. If the magnitude of Q is double, the new resultant vector becomes perpendicular to P, then the magnitude of R is equal to. तो देखिए दो सदिश P तथा Q है, ये P है और ये Q है, इनका रिजल्टेंट R है। तो ये जो R होगा इसका मैग्नीट्यूड होगा P square plus Q square plus two P Q cos theta, ये होगा। अब ये बोल रहा है Q को डबल कर दिया, P को एज it is रखा, ये P as it is, ये Q को आपने डबल कर दिया टू क्यू, तो अब दोनों के बीच में जो एंगल यहाँ था थीटा वो भी यहीं रहेगा, लेकिन अब जो रिजल्टेंट है आर डैश वो इसके परपेंडिकुलर हो गया 90 डिग्री। तो यहाँ पर tan 90 equals to B sine theta यानी कि two Q sine theta upon P plus two Q cos theta. Tan 90 की वैल्यू वन बाई जीरो, तो two Q sine theta P plus two Q cos theta. इसको रीअरेंज करें तो कॉस थीटा की वैल्यू जो आती है minus P upon two Q, ये वैल्यू इसके अंदर पुट करें तो आर की value under root P square plus Q square plus two P Q cos theta की value minus P upon two Q, Q से क्यू, टू से टू, माइनस पी स्क्वायर, तो क्या आया आंसर क्यू। तो राइट आंसर होगा option 4। Next, position x of particle at time t is given by this equation where v naught is constant and a की वैल्यू ग्रेटर देन 0 है, तो dimension of v naught and a क्या होगा। तो देखिए यहां पर पहले हमें पता है ये इस डायमेंशनलेस होता है, तो a t equals to dimensionless, तो a की डायमेंशन होगी t minus one, तो a की डायमेंशन तो होगी t minus one. अब x distance है तो v naught की क्या होगी, ये पूरा डायमेंशनलेस हो गया, तो v naught की क्या होगी x a, तो ये हो गया L one T minus one, तो L one T minus one और t minus one, तो राइट आंसर हो जाएगा option 1। Next, in a capillary rise experiment the water level rises to height of 5 centimeter. If the same capillary tube is placed in water such that only 3 centimeter of tube is project outside the water level, then देखो यहाँ पर बोल रहा है क्या होगा इसके बाद, तो केशगत के प्रयोग में जल स्तर में 5 सेंटीमीटर तक ऊंचाई तक चढ़ता है। अब उस केश नलिका जल में इस प्रकार रखा जाए कि नलिका का केवल 3 सेंटीमीटर भाग जल के बाहर, अब 3 सेंटीमीटर बाहर है तो ये इसको जो है इनसफिशिएंट लेंथ की जो है ट्यूब दे दी आपने, तो ये क्या होता है आपका ऊपर जाता है बाहर नहीं निकलता, लेकिन इसका क्या होता है आपका रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है वो इंक्रीज हो जाता है और आपका यहाँ पर जो है एंगल ऑफ कॉन्टेक्ट वो भी इंक्रीज हो जाता है। तो आंसर होगा option 3। Now section B, section B में जो है मैक्सिमम मार्क्स 40 है। This section contain 15 multiple choice questions. Out of these 15 questions, you can choose any 10 questions to attempt. You will be awarded 4 marks for correct answer and minus 1 marks for incorrect answer. तो questions क्या है? Question 36 देखें। A polarizer and analyzer are oriented so that maximum light is transmitted when analyzer is rotated through, uh, 60 degree, then intensity of outcoming light is. तो देखो यहाँ पर आपको ये तो है आपका पोलराइजर, ये है पोलराइजर और ये है आपका एनालाइजर। तो ये तो हो गया आपका ध्रुवक, ये हो गया विश्लेषक। अब यहां से ये बोल रहा अधिकतम प्रकाश निर्गत होता है, तो ये यहां से आई नोट आया, ठीक है। पोलराइड प्रकाश की तीव्रता आई नोट होगी, ये पोलराइड होके आ गया। अब यहाँ पर ये इससे 60 डिग्री तो मेलस लॉ लगाए तो I naught cos square 60, cos 60 की वैल्यू वन बाई टू, तो ये आपके जो आपको यहाँ इंटेंसिटी मिलेगी I dash, तो ये I dash जो होगा आई नोट कोस स्क्वायर 60 यानी कि आई नोट बाई फोर, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3।
Next, starting with same initial condition, an ideal gas expand from volume V1 and V2 in three different ways. The work done by the gas is W1 if process is isothermal, W2 if isobaric, W3 if adiabatic. Then तो क्या रिलेशन होगा? तो देखो ये आपके P pressure और ये वॉल्यूम ग्राफ है। एक आदर्श गैस समान प्रारंभिक अवस्था से प्रारंभ होकर तीन विभिन्न अवस्था, तो भाई ये प्रारंभिक अवस्था V1 है, ये अंतिम है V2, ये V1 से V2 तक चलेंगे हम, प्रसारित होती है, एक्सपेंशन होगा। W1 समतापीय प्रक्रम में किया गया कार्य, तो समतापीय में ये वाला होगा, समतापी में ये W2 हो गया कार्य, W1 हो गया, ये समतापी है तो ये आपका W1 हो गया, ठीक है। समदाबी है तो ये आपका समदाबी हो जाएगा, समदाबी तथा रुदोष्म हो गया आपका ये, ये W2 और ये W3, ये W3। तो सबसे ज्यादा क्या है, एरिया इसका ज्यादा है तो W2 फिर W1 फिर W3, W2 W1 W3, तो राइट आंसर हो जाएगा option 1। Next question, A cyclic process is shown in PT diagram. Which of the following graph shows some process on VT diagram? एक चक्रीय प्रक्रम का PT आरेख दिया हुआ है आपको, कौन सा निम्न आरेख VT को प्रदर्शित करेगा? तो देखिए भाई, यहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं ये वाले पार्ट, इसको मान लो A से B, ये B से C, ये मान लेना A B C A, ये चक्रीय प्रक्रम हो गया। तो आप देखेंगे सबसे पहले A से B, A से B की बात करें तो ये A से B में आप देखेंगे P प्रोपोर्शनल T है, P proportional T, PV equals to nRT। तो यहाँ पर आपका P proportional PV equals to nRT, P T के प्रोपोर्शनल है, यानी कि NR upon V ये T। तो यहाँ पर ये पूरा कांस्टेंट हो गया, तो ये कांस्टेंट हो गया तो वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा, तो वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा आपका। तो सबसे पहले बात करें यहाँ पर ये आपका वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा, तो ये आपके इसमें वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। तो P increase हो रहा है उसी रेट से P proportional T है, तो यहाँ वॉल्यूम कांस्टेंट हो गया। अब B2C की बात करें, B2C, तो B2C आप देखें तो ये आपका टेम्परेचर कांस्टेंट है, टेम्परेचर कांस्टेंट हो जाएगा, ठीक है, और प्रेशर डिक्रीज होगा, तो टेम्परेचर कांस्टेंट है, प्रेशर डिक्रीज होगा तो वॉल्यूम आपका इंक्रीज होगा, तो वॉल्यूम आपका इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये B2C हो गया। अब C2A की बात करें तो C2A में आप देखें प्रेशर कांस्टेंट है, चले प्रेशर कांस्टेंट हो गया, तो प्रेशर कांस्टेंट हो गया, तो वॉल्यूम किसके, V और T के, तो V proportional T हो जाएगा, तो यहाँ V is proportional T हो जाएगा। तो देखिए आप यहाँ पर ग्राफ देखें तो वॉल्यूम कांस्टेंट है A to B, तो A to B आप देखें तो ये आपके ये वाला हो गया A to B, वॉल्यूम कांस्टेंट, ये वॉल्यूम कांस्टेंट हो गया, ठीक है। इसके बाद B to C, B to C, तो बी टू सी में पी आपका डिक्रीज हो रहा है, we increase हो रहा है, तो यहाँ पर we increase हो रहा है, ये वी आपका इंक्रीज हो रहा है, हो गया इंक्रीज, बी टू सी ये हो गया। सी टू ए ये we proportional T हो गया, we proportional to, तो सी टू ए हो गया, तो राइट आंसर होगा option 3। A Carnot engine having an efficiency of, uh, 1 by 10 as heat engine is used as a refrigerator if the work done on the system is 10 joule, the amount of energy absorbed from the reservoir at lower temperature is. तो देखिए एफिशिएंसी का रिलेशन होता है eta equals to 1 minus T two upon T one. ये नीटा आपको दिया हुआ है, ईटा आपको 1 by ten, one minus T two upon T one, तो ईटा की वैल्यू जो दे दी हमने पुट कर दी, तो T two upon T one equals to one minus one by ten यानी कि नाइन बाई टेन, तो ये आपके Q two upon Q one के इक्वल आ गया। अब यहाँ पर आपको जो हीट सिंक से ले रहे हैं उसमें डब्ल्यू ऐड कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं, तो ये किसके इक्वल होगा, क्यू वन के इक्वल होगा। आपको क्यू टू ही निकालना है, तो क्यू टू निकालने के लिए क्या करेंगे, डब्ल्यू इसको रीअरेंज करते हैं, तो डब्ल्यू प्लस क्यू टू और क्यू वन को क्या लिख सकते हैं, तो Q one equals to ten Q two, ten Q two by nine हो गया, तो W equals to ten by nine, W equals to ये Q two, ten by nine minus, तो ये हो गया वन बाई नाइन हो गया, तो क्यू टू की वैल्यू कितना हो गया, डब्ल्यू आपको कितना दिया हुआ है टेन जूल, तो टेन मल्टीप्लाई बाई नाइन यानी कि नाइन्टी जूल, तो राइट आंसर होगा ninety joule. Next question, temperature of equal masses of three different liquid A, B and C are 12 degree, 19 degree and 28 degree centigrade respectively. The temperature when A and B are mixed is 16 degree, B and C are mixed is 23. What will the temperature when A and C are mixed? तो देखिए तीन अलग-अलग आपको द्रव दिए हुए हैं, समान द्रव्यमान वाले द्रव का ताप प्रारंभ में 12, 19 और 28 है। जब ए व बी को मिलाया जाता है तो इनका ताप 16 होगा, बी व सी को मिलाने पर 23 हो जाएगा, तो ए व सी को मिलाया जाता है तो ताप क्या होगा। तो भाई चलिए, एक यहाँ पर ऊर्जा हानि करेगा तो एक दूसरा ऊर्जा लाभ करेगा, तो ये लगेगा। पहले हम ए की बात करें तो ये हम बात कर रहे हैं ए तथा बी, तो मास तो दोनों के सेम है एस ए। अब देखिए यहाँ पर ये 12, ए और बी को मिलाया जाए 16 हो गया, तो ये डिफरेंस कितना हो गया 16 माइनस 12, ये हो गया बराबर, मास तो सेम है एस बी, ठीक। अब इसका 19 माइनस 16 हो जाएगा, तो 19 माइनस 16 ये हो गया, मास कैंसिल हो गया, तो S A upon S B equals to तीन बटे चार ये आ गया, आ गया। चलो ये एक रिलेशन आ गया। सेम इसी तरह से आप आ, ए बी को मिलाए तो ये हो गया, बी व सी को मिलाओ तो बी व सी को तो मास एस बी तेईस हो गया, तो तेईस माइनस उन्नीस, तेईस माइनस उन्नीस कितना हो गया, चार ही हो गया, बराबर मास एस सी बी व सी को मिला रहे हैं। अब ये कितना हो गया, अट्ठाईस माइनस तेईस, ये हो गया पाँच हो गया, मास कैंसिल हो गया, तो S B upon S C equals to S B upon S C हो गया फाइव बाई फोर, ये हो गया, ये आ गया। अब ए और सी को मिलाओ, चलो भाई ए और सी को मिलाते हैं, तो ए और सी को मिलाते हैं ताप क्या होगा, तो मास तो सेम है एस ए, अब ताप हो गया इसका ए का कितना था बारह, ये बढ़ के टी हो जाएगा, तो टी माइनस बारह एम एस सी, और ये कितना था अट्ठाईस, अट्ठाईस से टी हो जाएगा, तो ये हानि करेगा, तो अट्ठाईस माइनस टी करो, एम कैंसिल हो गया, ठीक है। आप यहाँ पर S A S B S B S C की वैल्यूज में पुट करते हैं, सोल्व करते हैं, तो राइट आंसर आता है इसका twenty point three degree centigrade. तो सोल्व करने पे twenty point three degree centigrade आपको मिल जाएगा। Next, flux through curved surface of a cylinder is phi naught, having charge Q is placed at its axis inside it. If radius of circular part of cylinder is r, then flux through each circular surface क्या होगा? तो देखो आपको ये एक बेलन दिया हुआ है, ये बेलनाकार वस्तु होगी, बेलनाकार वक्र की सतह से इससे गुजरने वाला फ्लक्स फाई नॉट है। जब बेलन के अंदर एक आवेश क्यू रखा, ये आवेश क्यू रखा, तो ये बिल्कुल इसकी अक्ष पे रखा हुआ है, तो बिल्कुल सेंटर पे रखा हुआ है, आवेश इसकी अक्ष पर रखा हुआ है। यदि बेलन की वृत्तीय भाग की त्रिज्या आर है, इसकी त्रिज्या आर है, तो प्रत्येक वृत्तीय सतह से गुजरने वाले फ्लक्स का मान होगा। तो भाई जितना इससे निकलेगा फाई, उतना इससे निकलेगा, ठीक है। तो ये having charge S axis inside it, तो यहाँ पर दोनों से ये टोटल निकलेगा टू फाइव, तो ये आपका two phi plus phi naught equals to charge Q upon epsilon naught. तो आपसे फाइव पूछा है, तो ये Q upon epsilon naught minus phi naught by two, ये आ जाएगा एक बटे दो, तो राइट आंसर हो जाएगा option two. Next, a moving coil galvanometer has resistance of ten ohm and full scale deflection is point zero one ampere. It can be converted into voltmeter of ten volt by connecting a resistance of. तो आपको एक चल कुंडली गैल्वेनोमीटर दिया हुआ है, ये गैल्वेनोमीटर है, इसका रेजिस्टेंस आपको दिया हुआ है टेन ओम। अब इसमें जो करंट है वो पॉइंट जीरो वन है। अब इसके साथ में आपको एक रेजिस्टेंस कनेक्ट करेंगे, अब ये टेन वोल्ट मीटर यहाँ पर मेजर करेगा, तो ten equals to V equals to I R, zero point zero one और आर कितना हो गया टेन प्लस are हो गया। आर की वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो ये तो हो गया थाउजेंड, ये नीचे आया thousand equals to ten plus R, तो आर इक्वल्स टू कितना हो गया नाइन नाइनटी इन सीरीज, तो सीरीज में कनेक्ट करते हैं। Next, The network shown in the figure is a part of a complete circuit. If at a certain instant the current is, uh, current I is 5 ampere and it's and it is decreasing at a rate of 10 to power 3 ampere per second, then VB minus VA equals to. चित्र में परिपथ का एक भाग प्रदर्शित है। किसी क्षण धारा आई आपको दी हुई है 5 एम्पियर, ये 10 के घात 3 एम्पियर पर सेकंड की दर से घटती तो VB minus VA होगा। तो लगाएं KVL लगाएं, सबसे पहले VA लिख दिया, इस पे ऐसे प्लस से माइनस, जो प्लस से माइनस तो माइनस वन इंटू करंट कितनी है 5, माइनस से प्लस तो 15 हो गया। अब यहाँ पर ये डिक्रीज हो रही तो इंक्रीज करने की कोशिश करेगी, इंक्रीज करने की कोशिश करेगी तो माइनस इधर आएगा प्लस इस पे आएगा, तो ये कितना होगा plus L D I by D T हो जाएगा। एल कितना है, एल है 5, D I by D T आपको दिया हुआ है ten to power three, that equals to V B. ये इससे कैंसिल हो गया तो V B V A minus V B या V B minus V A, ये कितना आएगा आपका 15 आ रहा है, तो राइट आंसर हो जाएगा option 2। Next, electron in hydrogen atom first jump from third excited state to second excited state, then from second excited state to first excited state. The ratio of the wavelength lambda 1 and lambda 2 emitted in two cases in. तो हाइड्रोजन परमाणु इलेक्ट्रॉन तृतीय उत्तेजित अवस्था से जब द्वितीय उत्तेजित अवस्था में कूदता है, फिर द्वितीय से प्रथम में कूदता है, तो इन दोनों स्थितियों में उत्सर्जित तरंगदैर्घ्य का अनुपात होगा। तो पहले लैम्डा वन देखें तो one upon lambda one equals to या प्रोपोर्शनल, प्रोपोर्शनल कहाँ से कूद रहा है, तृतीय यानी कि एन बराबर फोर से एन बराबर थ्री में, तो फोर का square sixteen minus one by nine. ऐसे one upon lambda two proportional, ये कहाँ से कूदेगा, द्वितीय से प्रथम में, यानी कि, अ, N one square N two square, minus आएगा ना, यहाँ ले लेते हैं उल्टा, one upon lambda one upon N one square, तो एन वन तो हो गया यहाँ पर थ्री का square nine minus one by sixteen, ये तो हो गया आपका पहला केस हो गया। दूसरे वाले केस में तो लैम्डा वन हो गया, one upon lambda two is proportional, कहाँ से गुजरा, द्वितीय से प्रथम में, तो वन बाई टू का होल स्क्वायर यानी कि one by four minus one by three का होल स्क्वायर यानी कि वन बाई नाइन, दोनों को डिवाइड करते हैं तो lambda one upon lambda two की वैल्यू डिवाइड करने पे इसको सोल्व करेंगे तो ट्वेंटी बाई सेवन आ जाएगी। Next, three rods made of same material and having same cross section have been joined as shown in figure. Each rod of same length, the temperature of the junction of the three rods steady state will be. तो इसका टेम्परेचर फाइंड आउट करना है। लेंथ सेम है, सेम मटेरियल की, area of cross section same है। तो भाई ये मान लो यहाँ से हीट आई आपकी H, ये इसमें H1 है, इसमें H2 है, तो जो हीट होगी आपकी H वो डिवाइड हो रही है, जंक्शन लो लगा दें, H one plus H two. चलो एच कितना है, तो के ए बाई एल, ये 90 minus T, K A by L T minus zero plus K A by L, ये भी T minus zero, K A by L cancel हो गया, 90 minus T equals to T O T, ये टू टी, तो three T equals to ninety, तो टी इक्वल्स टू कितना हो गया 30, तो 30 डिग्री सेंटीग्रेड इसके जंक्शन पॉइंट का टेम्परेचर होगा। Next, maximum kinetic energy of photoelectrons emitted from a surface when photon of energy 6 electron volt fall on it is 4 electron volt. This stopping potential is. किसी सतह पर, ये कोई सतह है, इस पे 6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के फोटोन आपतित करने से यहां से जो इलेक्ट्रॉन्स काइनेटिक एनर्जी जो मैक्सिमम होगी वो 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। कितनी है? 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। हमें पता है काइनेटिक एनर्जी जो मैक्सिमम होती है वो E multiply by stopping potential होता है, तो 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट E V naught, E से ई, तो आंसर आ गया 4 वोल्ट। तो स्टॉपिंग पोटेंशियल होगा 4 volt. Xt graph of a particle undergoing simple harmonic motion is shown below. The acceleration of particle at t equals to 4 sec, 4 by 3 second is. तो देखिए आप इसकी इक्वेशन देखें सबसे पहले, तो x equals to a sin omega t, so a sin omega t इसकी इक्वेशन होगी। इसको फर्स्ट टाइम डिफरेंशिएट करेंगे तो वेलोसिटी आ जाएगी, तो ये a omega cos omega t ये आ जाएगा। इसको एक बार और डिफरेंशिएट करें तो एक्सेलरेशन आएगा, ये ओमेगा तो minus omega square a cos का माइनस होता है और ये साइन ओमेगा टी आ गया। आया, चलिए वैल्यू पुट करते हैं। तो ओमेगा की वैल्यू निकालें तो टाइम पीरियड आप देख रहे हैं, इसका टाइम पीरियड है 8 सेकेंड, तो ओमेगा इक्वल्स टू क्या होता है टू पाई अपॉन एट यानी कि pi by four. Value put कर दें तो acceleration equals to minus omega की value pi by four whole square, A की वैल्यू है 1, साइन ओमेगा कितना है पाई बाई फोर, टी की वैल्यू फोर बाई थ्री, ये कैंसिल, तो minus pi square upon sixteen और sine pi by three sine sixty root three by two, तो रूट थ्री बाई टू यानी कि root three upon thirty two, तो root three upon thirty two pi square, ये आंसर हो जाएगा सेंटीमीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो राइट आंसर है 4। Next, in a compound microscope the intermediate image is, संयुक्त सूक्ष्म में बीच में लगने वाला प्रतिबिंब होगा। तो देखो ये ऐसे होता है आपका, ठीक है, ये आपके इस तरह से यहां पर कंपाउंड माइक्रोस्कोप में जो ऑब्जेक्ट जो है उसकी इमेज बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी, रियल बनेगी। तो रियल बनती, इन्वर्टेड बनती, और जो ऑब्जेक्ट साइज होती है उससे तो मैग्नीफाइड ही बनती है। तो राइट आंसर होता है ऑप्शन 1।
Next, four particle each of mass m are located at the vertices of square with side L. ये आपको एक स्क्वायर दिया हुआ है जिसकी साइड आपको L given है। The gravitational potential due to this at the centre of square. तो यहाँ मास m, यहाँ भी मास m, यहाँ भी मास m, यहाँ भी मास m, potential निकालना। तो पोटेंशियल एक के कारण होगा माइनस जी एम अपॉन ये रूट टू एल, उसका हाफ हो जाएगा तो एल बाई रूट टू और फोर से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आपका हो जाएगा फोर मल्टीप्लाई बाई रूट टू यानी कि minus, uh, under root thirty two G M by L हो जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा option four. Next, a vessel of depth T is half filled with oil refractive index mu one and remaining half by medium of index mu two. Apparent depth of vessel will be. तो देखो आपको एक बर्तन लिया आपने, ये बर्तन लिया, इसका आधा तो आपने T by two mu one से भर दिया और आधा आपने T by two mu two से फिल कर दिया, तो बर्तन की आभासी गहराई होगी। तो D apparent होता है आपका D upon mu one, तो D कितना हो गया T by two mu one plus T by two mu two, तो T by two ये mu one mu two LCM लिया तो mu one plus mu two ये आ गया, तो mu one plus mu two upon mu one upon mu two T by two, तो राइट आंसर होता है ऑप्शन फोर। तो ये हमारा जो है दंगल सिक्स, अ, दंगल टू है, इसका यहाँ पर ये डिस्कशन पूरा होता है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने ये पेपर बहुत अच्छे से अटेम्प्ट किया होगा और आप लोगों ने बहुत अच्छा मार्क्स इसमें सिक्योर किया होगा। ठीक है, तो इसी के साथ यहाँ पर इस डिस्कशन को ओवर करते हैं। Thank you, जय CLC.